ये उन्नेस तरिक की देर रातरी एक वेक्ति जो है कंकड़ बाग थाना पर आये जिन्होंने बताया कि दो वेक्तियों द्वारा जो है उनको ठग लिया गया है उनका एक बैग, फोन और कुछ कैश जो है उन्होंने ठगा है तो इस संबंध में प्रात्मे की दर्ज करते हुए तौरिक कारवाई में उन दोनों ठगों को गांगे मैदान के खोपय से गिरफतार किया गया इसमें मामला जो सामने आया है यह है कि जो वेक्ति हैं अजीत कुमार जो वादी है वो राजित्र नगर स्टेशन पर गये हुए थे ट्रेन पकड़ने के लिए वहाँ पर कुछ व अजीत के लिए और एक अमर्जनसी बताते हुए उनसे पैसे ट्रांसफर करवाई उनको कुछ क्ष देते हुए कि अमर्जनसी है घर पर पैसा ट्रांसफर करना है तो आप कर दीजे उसी में उन्होंने उनका जो है पासवर्ट जो फोन का वो देखा और अपने घर पे बात क करने के लिए उनसे फोन मांगा और उसके बाद वो लोटे ही नहीं उनका फोन और बैग के साथ जिसमें फिर थाना है तो जो यह गुरुप जो पकड़ा गया है जो दो ठग हैं उनका में मोडस यही रहता था कि अगर अकेले रहगीर हैं तो उनके साथ दोस्ती करना उनके जो है ऑनलाइन ट्रांजेक्शन करके पैसा निकाल लेते थे और इस तरीके से इन लोगों का यह ग्रूप है दोनों जो अभ्यूक्त पकड़ाएं हैं वो एक हैं लाल बाबु पिता मोती रहमान ये जेजे कॉलनी दिल्ली के रहने वाले हैं और जो दूसरे अभ्यूक्त है मोहमद कलीम पिता मोहमद रहमाद ये भी जेजे कॉलनी बावाना दिल्ली के रहने वाले हैं इन दोनों से पूछताच के करम में जो है आगे भी जब छापे मारी की गई ये दोनों जो है 17 तरिक से यहां पर गांधी मैदान के एक होटल में रह रह रहे थे वहां से इनके प इनके पास से कुछ डेबिट कार्ड भी जो है वो बरामद हुए हैं तो इनका जो गिरो में था इनके पास से एक गड़ी भी जो है बरामद हुई है जिसमें ऊपर ये लोग नोट लगाते थे और नीचे जो है कागज का बना के रखते थे लोगों को बैंक वगेरा में जमा